नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, vodafone Idea कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो ये कंपनी का खराब दिन खत्म नहीं हो रहा है। वीआई कंपनी कंटिन्यूअसली अपने से सब्सक्राइबर लॉस करते हुए जा रहा है और हमें पता है कि vodafone Idea कंपनी का जो वन थर्ड हिस्सा है वो मेनली गवर्नमेंट ले चुका है। ऑलमोस्ट 33.44% का हिस्सा जो है वो गवर्नमेंट के पास जा चुका है, जिसके वजह से vodafone Idea कंपनी का ऑलमोस्ट सोलह हज़ार करोड़ रुपए का ड्यूज जो है वो vodafone Idea कंपनी के लिए माफ़ कर दिया गया है। लेकिन गवर्नमेंट एक ही शर्त के ऊपर vodafone Idea कंपनी का स्टेक खरीदने के लिए राजी हुआ है, ताकि vodafone Idea कंपनी के ऊपर एक अच्छे खासा अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो और उनके जो प्रोमोटर्स कंपनी है वो मेनली वीआई कंपनी के लिए एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट का इंतजाम करे। आदित्य बिरला ग्रुप जो एक प्रोमोटर है उनकी तरफ से गवर्नमेंट को जब भी आश्वासन दिया गया कि हाँ वो इंतजाम करेंगे, तो उसके बाद ही गवर्नमेंट इस पर्टिकुलर डील को लेकर आगे बढ़ा। तो आज के डेट के अंदर vodafone Idea का फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब है, लेकिन आपको सुनकर ये बहुत ज़्यादा हैरानी होंगे, सिर्फ 2022 साल के अंदर vodafone Idea कितने सब्सक्राइबर्स खोए हैं और 2021 साल के जो रिपोर्ट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान लेते हैं। दोस्तों, कुछ ही दिन पहले vodafone Idea कंपनी की तरफ से मेनली फाइनेंशियल ईयर 2023 के जो थर्ड क्वार्टर है, मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीने का रिपोर्ट पब्लिश किया गया है। तो इस तीन महीने के अंदर vodafone Idea ऑलमोस्ट आठ हज़ार करोड़ रुपए का लॉस यहाँ पर किया है और जो लॉसिंग का अमाउंट है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर मैं vodafone Idea कंपनी की बात करता हूं तो फाइनेंशियल ईयर 2022 के थर्ड क्वार्टर से फाइनेंशियल ईयर 2023 के थर्ड क्वार्टर तक, मतलब ये पूरे साल तक vodafone Idea कंपनी ने 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स अपने से खोए हैं। अगर मैं नॉर्मली बताऊं तो 2 करोड़ सब्सक्राइबर vodafone Idea ने सिंपली एक साल के अंदर खोए हैं। 2022 फाइनेंशियल ईयर के थर्ड क्वार्टर के अंदर, मतलब मैं यहाँ पर कह सकता हूँ कि फर्स्ट जनवरी 2022 के अंदर vodafone Idea के पास सब्सक्राइबर था दो सौ उनतीस पॉइंट फाइव मिलियन, दो सौ उनतीस पॉइंट फाइव मिलियन टोटल सब्सक्राइबर था फर्स्ट जनवरी 2022 और थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 के अंदर vodafone Idea के पास सब्सक्राइबर है दो सौ नौ दशमलव छः मिलियन, मतलब टोटल 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स, मतलब 2 करोड़ सब्सक्राइबर पूरे साल के अंदर vodafone Idea कंपनी को छोड़कर जा चुके हैं। अगर मैं पिछले साल की बात करता हूं, मतलब फर्स्ट जनवरी 2021 से थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 की बात करता हूं, तो उस टाइम के अंदर vodafone Idea कंपनी का सब्सक्राइबर लॉस अमाउंट था 18.9 मिलियन, मतलब 18.9 मिलियन। तो उससे भी ज़्यादा सब्सक्राइबर मेनली इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर लॉस हुआ है। तो एक बार आप हिसाब देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा amount of subscriber loss Vodafone Idea company के अंदर हर साल हो रहा है। फर्स्ट जनवरी 2021 के अंदर vodafone Idea कंपनी का टोटल सब्सक्राइबर बेस था 247.2 मिलियन, जो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021 के अंदर हो चुका है 228.6 मिलियन। तो इतने ज़्यादा अमाउंट ऑफ सब्सक्राइबर मेनली इससे पहले वाले साल के अंदर vodafone Idea ने खोया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा amount of subscribers Vodafone Idea यहाँ पर लॉस कर रहे हैं हर साल। तो यहाँ पर हमें क्लियरली देखने के लिए मिल रहा है कि vodafone Idea कंपनी जो जो अपने प्रीपेड प्लान के साथ इनोवेशंस कर रहा था वो कंप्लीटली फेल हो गया।
जैसे अगर मैं हीरो अनलिमिटेड बेनिफिट्स की बात करता हूं तो वो सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग सर्विस था vodafone Idea के प्रीपेड ग्राहकों के लिए, क्योंकि वहाँ पर आपको ब्रिंज ऑल नाइट, डेटा डिलाइट, उसी के साथ आपको वीकेंड डेटा रोवर जैसे ऑफर्स प्रोवाइड किया जा रहा था प्रीपेड सेगमेंट के अंदर, जिसके लिए vodafone Idea कंपनी सोचते थे कि उनके साथ सब्सक्राइबर रिटर्न रहेंगे। लेकिन vodafone Idea कंपनी की अगर मैं ओवरऑल सर्विस क्वालिटी की बात करता हूँ तो वो इतना अच्छा नहीं है। अपलोडिंग डाउनलोडिंग स्पीड काफ़ी बढ़िया है, लेकिन वीआई कंपनी को भी ये समझना होगा कि आज के डेट के अंदर सिर्फ अपलोडिंग और डाउनलोडिंग से कुछ नहीं होता। अगर मैं गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करता हूँ, वीडियो स्ट्रीमिंग परफॉर्मेंस की बात करता हूँ, फोर जी अवेलेबिलिटी और four G connectivity, four G speed की बात करता हूँ, तो वो vodafone Idea कंपनी के अंदर काफ़ी ख़राब है, जिस कारण से लोग वीआई कंपनी के साथ जुड़ नहीं पा रहे। अगर मैं पर्टिकुलरली एयरटेल कंपनी की बात करता हूं तो ओवरऑल अपलोडिंग डाउनलोडिंग स्पीड तो आपको उतना अच्छा देखने के लिए नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर मैं connectivity, smoothness, video streaming performance या गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो वो एयरटेल काफ़ी सुपीरियर है और इसी कारण से लोग एयरटेल के सिम कार्ड के साथ जाना चाहते हैं। हालांकि वहाँ पर स्पीड थोड़ा सा कम मिले चलेंगे, लेकिन हर एक चीज़ जो वो एकदम स्मूथली चलते हैं। आप यूट्यूब का वीडियो चलाओ, एक बार क्लिक करो, चालू हो जाते हैं। वहाँ पर vodafone Idea के अंदर स्पीड ज़्यादा होने के बाद भी चालू होने में टाइम लगते हैं। तो ऐसा सुविधा जो वो एयरटेल कंपनी के साथ दिया जा रहा है। उसी के साथ जियो और एयरटेल ऑलरेडी भारत के बहुत सारे सिटी के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है। तो अगर आप एक ऐसे मेजर सिटी के अंदर रहते हैं और 5G को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कौन vodafone Idea कंपनी के सिम कार्ड को यूज़ करेंगे, क्योंकि वहाँ पर अभी भी 4G पर अपने सर्विसेज को प्रोवाइड किया जा रहा है और कब 5G सर्विस लॉन्च करेंगे इसके बारे में कोई भी अपडेट जो वो वी कंपनी की तरफ से निकल के नहीं आए। तो ओवरऑल अगर मैं बात करता हूं तो vodafone Idea कंपनी को इस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में सोचना होगा। सिर्फ प्राइस हाइक करके कंपनी को बचाया नहीं जा सकता। जिस तरीके से vodafone Idea कंपनी के ऊपर सब्सक्राइबर लॉस हो रहा है उसे देखते हुए आने वाले टाइम सब्सक्राइबर लॉस के ऊपर एकदम फुल स्टॉप लगाना होगा vodafone Idea कंपनी को, फिर जाकर आने वाले टाइम के अंदर कंपनी सस्टेन कर पाएंगे, वरना कंपनी कितने दिन तक सर्वाइव कर पाएंगे वो देखने वाली बात है। उसी के साथ इन्वेस्टमेंट की तो ज़रूरत डेफिनेटली है, उसी के साथ एक स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट और एक स्ट्रॉन्ग मार्केटिंग स्ट्रैटेजी यहाँ पर vodafone Idea कंपनी को लेना पड़ेगा, जिसके बाद ही vodafone Idea कंपनी सर्वाइव कर पाएंगे। और आने वाले तीन महीना काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल है और इस तीन महीने के अंदर ही हमें vodafone Idea के फ्यूचर के बारे में एकदम क्लियर आइडिया मिल जाएंगे। अगर आप एक vodafone Idea के ग्राहक हैं तो आप मुझे comment सेक्शन में comment करके ये बताओ कि वीआई का सर्विस आपके एरिया के अंदर कैसा है। अगर आपको वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्त अपना ख्याल रखिएगा।